नमस्कार, heikin ashi पार्ट वन। तो heikin ashi कैंडल आपने दोस्तों सुना होगा यहाँ पे। इससे पहले मैं ऑप्शन चेन एनालिसिस के ऊपर बहुत सारी वीडियो जो बेसिक वीडियो थी और एडवांस वीडियो थी वो लाया मैं यहाँ पे, आप लोगों ने एंजॉय किया होगा और सीखा होगा। लेकिन आप यहाँ पे जो आने वाले पार्ट्स हमारे आज फर्स्ट पार्ट है यहाँ पे heikin ashi का, तो इसके ऊपर मेरे और भी यहाँ पे पार्ट आएंगे जिससे हम यहाँ पे heikin ashi के ऊपर एक परफेक्ट स्ट्रेटजी बनाएंगे, कहाँ पे हमको एग्जिट होना है और कहाँ हमको यहाँ पे profit बुक करना है, यानी कि स्टॉप लॉस एंड टारगेट दोनों ही यहाँ पे हम सेट करेंगे। एक प्रॉफिटेबल ट्रेड हम इसके अंदर लेंगे जो कि बहुत ही खास है यहाँ पे ऑप्शंस ट्रेडर के लिए, वो इंट्राडे ट्रेडर हो या फिर स्टॉक ट्रेडर, आप किसी में भी कैश में करते हो या डिलीवरी में करते हो तो, तो दोनों चीजें हम यहाँ पे कवर करेंगे। तो वीडियो के अंदर आप लास्ट तक बने रहें, जितने भी पार्ट आते हैं इन पार्टों को देखें और एंजॉय करें और सीखें। तो दोस्तों heikin ashi पार्ट वन शुरू करने से पहले हम यहाँ पे चार्ट की सेटिंग करेंगे। किसी भी प्लेटफॉर्म के अंदर जब भी हम कोई स्ट्रेटजी यूज करते हैं तो उसके लिए हम चार्ट पैटर्न को सेट करना होता है, यानी कि अपने प्लेटफॉर्म को हम अच्छी तरह से सेट करेंगे तभी वहाँ पे हम उस स्ट्रेटजी को अप्लाई कर सकते हैं। तो आज हम सीखेंगे किस तरह से यहाँ पे चार्ट यहाँ पे अप्लाई करेंगे। उसके बाद हमारा यहाँ पे आरएसआई आएगा, उसके बाद यहाँ पे fibonacci reteracement. तो यहाँ पे बात आती है heikin ashi की। सबसे पहले यहाँ पे हम चार्ट को सेट करेंगे। चार्ट को सेट करने के लिए, चार्ट को देखने के लिए सबसे पहले हम इसको पॉपअप कर लेंगे, यानी कि जो हमारा ये चार्ट है यहाँ पे, ये है यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू का। ट्रेडिंग व्यू कैसे लगाते हैं आप लोगों को अच्छी तरह पता होगा। आप यहाँ पे प्रोफाइल में जाएंगे और ट्रेडिंग व्यू सेलेक्ट कर लेंगे तो ट्रेडिंग व्यू चार्ट आपको यहाँ पे खुल जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको देखा पॉपअप चार्ट। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो चार्ट है आपका वो फुल स्क्रीन में यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ताकि यहाँ पे एनालिसिस करने में आपको आसानी हो। उसके बाद देखो दोस्तों यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है heikin ashi. यहाँ पर देखो एक कैंडल फ्रेम है, उसके बाद यहाँ पे नॉर्मल कैंडल्स होती हैं, आपने देखा होगा। यहाँ पे आप जो ट्रेड है उसको फाइंड नहीं कर, यानी कि ट्रेंड को आप यहाँ पे फाइंड नहीं कर सकते क्योंकि इसके अंदर साउंड होता है। अगर मैं यहाँ पे heikin ashi सेलेक्ट कर लेता हूँ तो ये क्या करता है, साउंड को जो मार्केट साउंड है उसको रिड्यूस कर देता है। यहाँ पे जो एक्चुअल प्राइस है, जो साउंड है, जो वॉलेटिलिटी है वो आपको दिखाता है यहाँ पे, ठीक है। तो जो भी जब भी यहाँ पे heikin ashi के ऊपर हम ट्रेंड फाइंड करते हैं वो एक परफेक्ट ट्रेंड होता है, मतलब परफेक्ट ट्रेंड। तो आज मैं जो बात करने वाला हूं दोस्तों यहाँ पे, वो करने वाला हूं यहाँ पे 15 मिनट कैंडल फ्रेम की, यानी कि 15 मिनट कैंडल फ्रेम जब हम लेंगे इसके अंदर, ध्यान देना 15 मिनट, 15 मिनट की जब कैंडल फ्रेम हम लेंगे heikin ashi की, तो ये प्लेटफॉर्म बनेगा यहाँ पे इंट्राडे ट्रेडरों के लिए। अगर आपको यहाँ पे ओवरनाइट पोजीशन होल्ड करनी है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा वो भी हम सीखेंगे। यहाँ पे 15 मिनट की कैंडल फ्रेम के अंदर भी आप यहाँ पे ओवरनाइट होल्ड कर सकते हैं। आज जो फर्स्ट पार्ट है यहाँ पे हमारा वो केवल 15 मिनट कैंडल फ्रेम के ऊपर है। उसके बाद यहाँ पे आगे चल के जो सेटिंग्स है और भी सेटिंग आएंगे दोस्तों, यहाँ पे जितने भी पार्ट आएंगे, 4 या 5 पार्ट आएंगे, तो heikin ashi को आप यहाँ पे पूरा सीखें यहाँ पे, तभी आप यहाँ पे लाभ कर पाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम चार्ट के सेटिंग कर लेते हैं। हम यहाँ पे सेटिंग ऑप्शन में जाएंगे। हम हमारे यहाँ पे जो लाइन है यहाँ पे वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल, ये लाइन हमको नहीं चाहिए बैकग्राउंड में, ताकि हमको चार्ट यहाँ पे क्लियर दिखे। तो चार्ट सेटिंग सबसे पहले हम कर लेते हैं। हमारा यहाँ पे फिफ्टीन मिनट साइज हो चुका है और heikin ashi हमारा सेट हो चुका है। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम चार्ट थोड़ा क्लियर दिखे उसको हम सेट करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों हम कहाँ चले जाएंगे, बैकग्राउंड में।
एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रिड लाइन, इनको हम यहाँ पे व्हाइट कर देंगे एंड हॉरिजॉन्टल ग्रिड लाइन इसको हम व्हाइट कर देंगे, ये व्हाइट हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे टाइम जोन, ये बहुत जरूरी है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमको सेशन ब्रेक्स, इसमें ध्यान देना है, इसको हमको सेलेक्ट कर लेना है एंड टाइमिंग आपको यहाँ पे कोलकाता सेट कर लेना है, ठीक है, टाइम जोन एंड ओके कर देंगे। तो यहाँ पे हमारा डेट डिवाइडर भी हमारे पास आ चुका है, यहाँ पे ये देख सकते हैं डेट वाइज हमारे पास यहाँ पे चार्ट रहेगा, तो इसको समझने में हमको आसानी होगी। चार्ट हमारा क्लीन हो चुका है यहाँ पे और नीचे आप देख सकते हैं आरएसआई, तो आरएसआई के ऊपर मैं फिर कवर करूंगा, तो इसको मैं थोड़ा सा इसकी सेटिंग क्या होती है इसको बाद में आप लोगों को समझाऊंगा मैं आरएसआई की सेटिंग। तो इसको मैं मिनिमाइज कर देता हूँ यहाँ पे। अब चलते हैं हम heikin ashi कैंडल पे। इसका मैं एक थोड़ा सा आपको उदाहरण दूंगा जो हमने यहाँ पे 15 तारीख को ट्रेड लिया था एक निफ्टी के अंदर, तो किस प्रकार से हमने ट्रेड लिया था। तो ये चीजें आप स्टॉक्स में भी कर सकते हैं, मैं ये नहीं बोल रहा कि आप निफ्टी में ही नहीं, स्टॉक्स के अंदर भी यह चीजें आजमा सकते हैं। आप यहाँ पे ऑप्शंस ट्रेडर हो या फिर फ्यूचर ट्रेडर हो या फिर कैश ट्रेडर, यानी कि स्टॉक्स के अंदर आप कैश में बाय करते होंगे तब भी ये स्ट्रेटेजी आपकी काम आएगी। तो सभी के लिए ये स्ट्रेटेजी है। तो निफ्टी के अंदर मैं आपको एक उदाहरण दे रहा हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे 15 तारीख का आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये 15 तारीख का चार्ट फ्रेम है यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने ट्रेड लिया था यहाँ पे। तो यहाँ पे जो heikin ashi candle, heikin ashi engulfing pattern, आज फर्स्ट पार्ट है हमारा heikin ashi इनगॉल्फिंग पैटर्न। तो इनगॉल्फिंग पैटर्न के ऊपर दोस्तों यहाँ पे 4 या 5 पार्ट आएंगे तभी आपका ये कंप्लीट हो पाएगा। उसके बाद हम आगे की कैंडल फ्रेम के ऊपर बात करेंगे। तो heikin ashi सबसे बेस्ट है यहाँ पे जो इनगॉल्फिंग पैटर्न है। यहाँ पे देखो इनगॉल्फिंग पैटर्न यहाँ पे आया हुआ है। अब इनगॉल्फिंग पैटर्न होता क्या है मैं आप लोगों को बता देता हूँ, आप लोगों ने सुना भी होगा। इनगॉल्फिंग का मतलब है जो रेड कैंडल है वो ग्रीन कैंडल ने पूरा यहाँ पे कवर किया हुआ है या निगल गया है, ठीक है। पूरा देखो लो एंड इसका लो एंड हाई दोनों कवर कर रखे हैं ग्रीन कैंडल ने इस रेड कैंडल को 15 मिनट कैंडल फ्रेम पे। तो 15 मिनट का मतलब हमारा यहाँ पे इंटरडे व्यू है, ठीक है। इंटरडे व्यू हमको यहाँ पे निकलना है जब भी हमारा यहाँ पे टारगेट मिल जाएगा। अब टारगेट कैसे सेट करते हैं अभी मैं बता देता हूँ आप लोगों को। सबसे पहले मैंने यहाँ पे क्या क्या किया मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पे हम ले लेंगे फिबोनाची, fibonacci retracement. तो इसकी भी सेटिंग होती है दोस्तों यहाँ पे, इसकी सेटिंग मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो यहाँ पे जब भी हम फिबोनाची को यहाँ पे अपने टारगेट के लिए सेट करेंगे, ये कैंडल बन गई, हमारा एंट्री पॉइंट भी इसी कैंडल में होगा या इस कैंडल में भी हो सकता है, कोई बात नहीं। अगर आप यहाँ पे इंटर नहीं हो पाए तो नेक्स्ट कैंडल में आप इंटर हो सकते हैं। तो यहाँ पे जब भी आप यहाँ पे फिबोनाची ड्रॉ करेंगे, नीचे की तरफ उल्टा यहाँ पे ड्रॉ करेंगे इस तरह से, ये आप देख सकते हैं। तो हमारा यहाँ पे जब हमने ट्रेड लिया था इसके अंदर, तो ये मेरा यहाँ पे स्टॉप लॉस था जीरो पॉइंट पे यहाँ पे स्टॉप लॉस था। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं 2.05 में मेरा फर्स्ट टारगेट था, उसके बाद यहाँ पे सेकंड टारगेट, ये टारगेट लेवल है। और जो रेड जोन यहाँ पे बन गया ये ओवरसोल्ड जोन है, ठीक है। ओवरसोल्ड जोन में जब यहाँ पे प्राइस ऊपर चली जाती है तो यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस था इसको हमको यहाँ पे इधर खिसका देना है। कहाँ पे 2.05 के आसपास हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस आ जाएगा, यानी कि आपको profit में ही निकलना है।
उसके बाद प्राइस कहीं भी जाए यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद जो ओवरसोल्ड जोन दूसरा यहाँ पे शुरू होगा, यहाँ पे यहाँ पे आप दूसरा टारगेट profit बुक कर सकते हैं इस रेड जोन पे। तो यहाँ पे इसकी सेटिंग कैसे करते हैं यहाँ पे फिबोनाची की, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। आज मैं यहाँ पे जो इंटरफेस है इसका, इसके अंदर जो हिस्ट्री है इसकी, वो मैं आपको दिखाना चाहूंगा आने वाले एपिसोड से पहले, क्योंकि आज यहाँ पे ओपनिंग है heikin ashi की। तो यहाँ पे आपको बैक हिस्ट्री दिखानी बहुत जरूरी है दोस्तों, उसके ऊपर हम डिटेल में जाएंगे। तो इसके ऊपर जो भी आपकी क्वेरी होगी आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर सकते हैं। अब मैं चले जाता हूँ इसकी हिस्ट्री पे। यहाँ पे देख लिया, एक करंट पोजीशन थी हमारे यहाँ पे जो मैंने आपको दिखा दिया, जहाँ पे हमने ट्रेड यहाँ पे लिया था, जो कि टेलीग्राम पे भी मैंने शेयर किया था। इसी के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे पोजीशन बनाई थी। ऑप्शन चेन एनालिसिस करने के बाद भी हम यहाँ पे पोजीशन बनाते हैं, लेकिन जब यहाँ पे ऑप्शन में करेक्ट डाटा आपको नहीं मिलते हैं तब आपको यहाँ पे कैंडल फ्रेम के ऊपर जाना होता है। और कैंडल फ्रेम यहाँ पे इस तरीके की जो कैंडल फ्रेम बनती है वो महीने में तीन या चार बार बनती है एंड श्योर शॉट यहाँ पे होता है आपका, ठीक है। तो हम निकलते हैं यहाँ पे बैक हिस्ट्री की तरफ, कहाँ कहाँ यहाँ पे हमारी पोजीशन बनी थी। तो दोस्तों आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी इनगॉल्फिंग पैटर्न बन रखा है, ये बियरिश इनगॉल्फिंग है यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारे टारगेट क्या होंगे, यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ मैं। तकरीबन जो एक कैंडल बनी थी ये बनी थी दो बजे के बाद। जब भी यहाँ पे दो बजे के बाद इस तरह की कैंडल बनती है वो नेक्स्ट दिन भी आपका काम करेगी। ध्यान देना, दो बजे के बाद जब कैंडल बनती है, इस तरह का पैटर्न बनता है, वो नेक्स्ट डे भी आपका काम बनेगा वहाँ पे, उस दिन भी आप यहाँ पे अपनी पोजीशन रख सकते हैं। और यहाँ पे भी इनगॉल्फिंग पैटर्न आ रखा है, छोटा सा मूव मिला था इसके अंदर, तो दोनों यहाँ पे देखो एक साथ हमारे पैटर्न मिले हैं इसके अंदर। लेकिन यहाँ पे हम, लेकिन ध्यान देना यहाँ पे हम निकले नहीं होंगे तो हमारे यहाँ पे स्टॉप लॉस भी हिट हुआ है। अगर ये इस तरह की कैंडल दोबारा बन जाती है आपके सामने बियरिश इनगॉल्फिंग, तो आपको यहाँ पे निकल जाना है। इस तरह की कैंडल निकलने के लिए भी बता देता हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पे हमको कितना profit हुआ कितना लॉस हुआ इसको मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले इसको देख लेते हैं, ये था यहाँ पे बुलिश इनगॉल्फिंग, तो इसको मैं खींचूंगा यहाँ पे। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा टारगेट नहीं मिल रखा है, टारगेट मिलने से पहले ही यहाँ पे बियरिश इनगॉल्फिंग बनी है, इसका मतलब हमको यहाँ से निकल जाना है। स्टॉप लॉस भी हिट नहीं हो रखा है, हम profit में ही थे यहाँ तक भी। यहाँ पे प्राइस देखो हमारे एंट्री लेवल यहाँ पे था, इस लेवल पे एंट्री लेवल था हमारा लगभग नौ हज़ार तीन सौ तिरासी पे, और इसने हाई मारा था लगभग नौ हज़ार चार सौ बीस। अब यहाँ पे हम इस जगह पे हम निकल चुके होंगे, ठीक है, नौ हज़ार तीन सौ निन्यानवे, क्योंकि टॉप पे तो कोई निकाल नहीं सकता, हमारा जो टारगेट था वो भी हिट नहीं हुआ यहाँ पे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, दूसरी पोजीशन और ले लेंगे, क्योंकि हमारे सामने एक और यहाँ पे बियरिश यहाँ पे इनगॉल्फिंग पैटर्न बना है, तो इस, तो इसको हम मेजर करेंगे, यहाँ पे हमको कितना profit हुआ। जो ये कैंडल बन रखी है ये हमारे ओवरनाइट के लिए भी होगी, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा सा मेजर कर लेंगे। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं हमारे यहाँ पे तीनों ही target, first target, second target and उसके बाद हम यहाँ पे एग्जिट हो रखे हैं। देख लिया आपने, यहाँ पे पूरे ही टारगेट हमको अजीब हो रखे हैं, यानी कि हम यहाँ पे इंटर हुए थे तकरीबन नौ हज़ार तीन सौ और जो टारगेट लास्ट यहाँ पे हम देख लेते हैं, क्योंकि पूरा तो आ, ले नहीं सकते हम फायदा, तो नौ हज़ार दो सौ छियासठ तो हमको यहाँ पे पूरा मिल रखा है। अगर यहाँ पे भी आप एग्जिट होंगे तब भी यहाँ पे बहुत profit हुआ दोस्तों, बहुत profit. उसके बाद मैं आगे निकलता हूँ और पैटर्न ढूंढता हूँ यहाँ पे, और कहाँ कहाँ पे पैटर्न बनाए थे। यहाँ पे देखो आपके बिल्कुल सामने एक पैटर्न और आ चुका है, bearish engulfing. Bearish engulfing pattern यहाँ पे आ रखा है। तो यहाँ पे हमको क्या profit हुआ क्या लॉस हुआ ये देख लेते हैं यहाँ पे भी। तो इसको मैं ड्रॉ कर दूंगा। ये कैंडल तकरीबन बनी थी दोस्तों यहाँ पे बारह बजे, यानी कि तेरह मई दो हज़ार बीस को बारह बजे कैंडल बनी थी यहाँ पे बियरिश इनगॉल्फिंग। तो यहाँ पे देखो दोस्तों हमारा टारगेट यहाँ पे अचीव हो रखा है, क्लियर अचीव हो रखा है यहाँ पे टारगेट, देख सकते हैं आप। तो हमारा यहाँ पे टारगेट मिल रखा है, बिल्कुल सक्सेसफुल ट्रेड रहा हमारा यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे बुलिश इनगॉल्फिंग, इसको हम देख चुके हैं पहले ही। तो दोस्तों एक और पैटर्न हमको मिल चुका है यहाँ पे इनगॉल्फिंग बुलिश, जो कि यहाँ पे चौबीस अप्रैल का, और ये पैटर्न बना था यहाँ पे तकरीबन ग्यारह बजे, ठीक है, ग्यारह बजे पैटर्न बना था। कभी भी आप ध्यान देना, जब भी heikin ashi इंगॉल्फिंग पैटर्न आप ढूंढते हैं यहाँ पे बुलिश या बियरिश, तो यहाँ पे जो अगली कैंडल बनेगी वो पूरी कवर करनी चाहिए दोस्तों, पूरी, यानी कि बराबर भी नहीं चलेगा, बिल्कुल पूरा कवर करना चाहिए, नहीं तो वो फेल हो जाएगा आपकी स्ट्रेटेजी, ठीक है। तो यहाँ पे एक परफेक्ट कैंडल है, यहाँ पे हमको टारगेट क्या मिले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, क्योंकि इस तरह के पैटर्न दोस्तों कभी-कभी आते हैं लेकिन श्योर शॉट होते हैं बिल्कुल, ये ध्यान देना आप। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा स्टॉप लॉस ये था, स्टॉप लॉस भी हिट नहीं हो रखा हमारा, और उसके बाद टारगेट अचीव हो रखा है बिल्कुल क्लियर, यानी कि यहाँ देखो हमारा आधा घंटा, एक घंटा एंड दू-, दूसरे घंटे में, यानी कि दो घंटे में हमारा टारगेट यहाँ पे अचीव हो रखा है। उसके बाद यहाँ पे ये अचीव होने के बाद तीसरा टारगेट भी मिल रखा है, यानी कि स्टॉप लॉस जब हम यहाँ पे ऊपर कर देंगे तो तीसरा टारगेट भी आसानी से मिला है हमको यहाँ। उसके बाद यहाँ पे ट्रेंड चेंज हो गया, तो आप देख सकते हैं ये भी एक सक्सेसफुल ट्रेड है यहाँ पे। इसी तरह से आप स्टॉक्स में कर सकते हैं। निफ्टी के साथ कौन कौन से स्टॉक चलते हैं आप लोगों को पता है, जैसे Reliance, H D F C bank, IndusInd bank. तो इस तरह के निफ्टी फिफ्टी के अंदर जो टॉप टेन स्टॉक्स हैं वो, आ, तकरीबन यहाँ पे निफ्टी के साथ चलते हैं। तो इस पैटर्न को देख के स्टॉक्स को भी आप यहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं, उनके अंदर क्या पैटर्न बना हुआ है। तो एक परफेक्ट फिगर था यहाँ पे। तो इसी तरह से और फिगर हम ढूंढते हैं यहाँ पे कहाँ कहाँ हमको सक्सेसफुल, आ, मिल रखा है इसके अंदर। तो एक और पैटर्न यहाँ पे आपके सामने और मिल चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यह है यहाँ पे बियरिश इनगॉल्फिंग। तो बिल्कुल यहाँ पे थोड़ा सा बचा है यहाँ पे, उम, जो कवर कर रखा है, अगर बराबर होता हम यहाँ पे ट्रेड नहीं लेते, तो कवर कर रखा है तो ट्रेड हम यहाँ पे लेंगे। तो यहाँ पे profit क्या बन रखा है, टारगेट मिला है या नहीं मिल रखा है, तो वो भी हम देख लेते हैं। सॉरी, जब भी यहाँ पे आपके रेड कैंडल बनती है तो आपको यहाँ पे उल्टा खींचना है, कभी भी ध्यान देना। जैसे रेड कैंडल बनी तो रेड कैंडल में हम हमेशा यहाँ पे ऊपर की तरफ यहाँ पे क्या खींचेंगे, अपनी फिबोनाची। तो यहाँ पे आप देखते हैं यहाँ पे हमको अपना टारगेट नहीं मिला हुआ है। जो टारगेट भी मिला तो यहाँ पे देखो टारगेट तो क्या मिलता है यहाँ पे, स्टॉप लॉस हमारा यहाँ पे हिट हुआ है दोस्तों। तो छोटा सा स्टॉप लॉस है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, नो प्रॉब्लम। उसके बाद और आगे चलते हैं, यहाँ पे आप देखते हैं एक और पैटर्न आपके सामने आ चुका है। कभी-कभी ये पैटर्न लगातार मिलते हैं दोस्तों, यहाँ पे पैसा बनाने का खूब मौका मिल जाता है आपको, ठीक है।
तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं इसको ड्रॉ कर दूंगा ऑन profit लॉस कितना हुआ वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ भी हमारा टारगेट इसके अंदर हिट नहीं हुआ है और स्टॉप लॉस हमारा यहाँ पे हिट हुआ है। टारगेट भी हिट हो रखा है लेकिन लास्ट में, यानी कि क्लोजिंग आवर्स में हिट हो रखा है, लेकिन उससे पहले हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो चुका है। हालांकि हम यहाँ पे profit में थे लेकिन स्टॉप लॉस भी हिट हो रखा है, ठीक है। ध्यान देना, आपको टारगेट यहाँ पे मिलना चाहिए, स्टॉप लॉस हिट हो जाए कोई बात नहीं। दोस्तों एक और पैटर्न आपके सामने यहाँ पे रहा, यहाँ पे इनगॉल्फिंग बियरिश पैटर्न है। तो यहाँ पे हम देखते हैं क्या profit क्या लॉस। हाँ, यहाँ पे भी हमारा जो स्टॉप लॉस है वो हिट हुआ है। profit यहाँ पे अगले दिन होता है यहाँ पे, लेकिन उससे पहले स्टॉप लॉस हिट हो गया। यहाँ पे देखो दोस्तों, आप सोच रहे होंगे ये इनगॉल्फिंग पैटर्न है, बट ये परफेक्ट इनगॉल्फिंग पैटर्न नहीं है। हालांकि यहाँ पे पूरा मूव मिला है, लेकिन इस तरह के पैटर्न में आपको यहाँ पे trade नहीं लेना है। यहाँ पे देखो ये बिल्कुल रेड वाली थोड़ी सी यहाँ पे बच गई दोस्तों इनगॉल्फिंग होने में, तो ऐसे में आप यहाँ पे trade नहीं लेंगे। दोस्तों एक और हमारे सामने परफेक्ट उदाहरण आ चुका है। ये डेट है, यहाँ पे मैं डेट चेक कर लेता हूँ, थोड़ा सा इसको मैं स्मॉल कर देता हूँ। डेट इसकी देख लेते हैं, लगभग यहाँ पे 8 अप्रैल 2020 और कैंडल का टाइम है यहाँ पे 2:30, यानी कि हमको यहाँ पे ओवरनाइट होल्डिंग के लिए पोजीशन बनी है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे हमको profit लॉस कितना हुआ वो हम यहाँ पे चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं ड्रॉ कर दूंगा अपनी लाइन एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे हमको पूरा profit, क्योंकि पहले दिन भी हमारा देखो स्टॉप लॉस हमारा यहाँ था, स्टॉप लॉस भी हिट नहीं हो रखा है। एंड प्राइस यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमारा first target and second target, तो पूरे टारगेट हमको यहाँ पे मिल रखे हैं। तो सक्सेसफुल ये trade हमारा रहा है, ठीक है, ये एक सक्सेसफुल trade है। तो आपने यहाँ पे पूरी बैक हिस्ट्री देख ली दोस्तों इस कैंडल फ्रेम की, काफी सक्सेसफुल trade यहाँ पे हमारे रहे थे। इसी प्रकार से इसके अंदर आप लोग भी trade ले सकते हैं। इसके अंदर हमारे और भी वीडियो आएंगे किस प्रकार से आपको यहाँ पे जो फिबोनाची है इसमें आपको सेटिंग करनी है, वो नेक्स्ट वीडियो यानी कि पार्ट टू में हम यहाँ पे फिबोनाची सेट करेंगे और यहाँ पे आरएसआई को हम सेट करना सीखेंगे यहाँ पे। एंड जो कैंडल फ्रेम है, आज यहाँ पे हमारी 15 मिनट की कैंडल फ्रेम चार्ट थी, अगले टाइम हमारे यहाँ पे आधे घंटे की कैंडल फ्रेम चार्ट होगी। इसी प्रकार से हम यहाँ पे आगे बढ़ते जाएंगे, किस प्रकार से और भी इजीली हम यहाँ पे trade को फाइंड कर सकते हैं। तो फिबोनाची की सेटिंग हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर सीखेंगे, यानी कि पार्ट टू में। तब तक आप वेट कीजिए, हमारे साथ बने रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।